यूपी पुलिस कांस्टेबल साठ हज़ार दो सौ चौवालीस सेकेंड शिफ्ट का भी एग्जामिनेशन कंप्लीट हो चुका है। आइए डायरेक्ट लाइव हम करते हैं आपके एग्जामिनेशन सेंटर से, कैसा एग्जाम गया और कितने बच्चों ने सही किया। इधर थोड़ा आ जाइए साइड में। कितना क्वेश्चन बनाया आपने?
One twenty plus.
One twenty plus. Paper कैसा था, मतलब लेवल कैसा था?
सही था, ठीक था, मॉडरेट।
मॉडरेट था। कितने लड़के एवरेजली बना पाएंगे?
अब सबका नहीं पता मुझे।
मतलब जैसे एक एवरेज लड़के जो होते हैं कितने क्वेश्चन बना पाएंगे?
हंड्रेड प्लस।
हंड्रेड प्लस बना पाएंगे। आपके हिसाब से कट ऑफ कितना जाना चाहिए?
कट ऑफ मैं नहीं बता।
चलिए ऑल the best. एक सौ बीस क्वेश्चन काफ़ी हुआ। कितने क्वेश्चन बनाए आपने? अरे डरिए मत।
सारे क्वेश्चन बना लिया मैंने, सारे क्वेश्चन बना लिया मैंने।
कितने क्वेश्चन? डेढ़ सौ में डेढ़ सौ।
हमने बनाया लगभग नाइन्टी सिक्स।
अच्छा, क्वेश्चन का पेपर कैसा था, लेवल कैसा था?
लेवल तो ठीक ही था।
ठीक था लेवल।
हाँ,
अच्छा, कितना लड़के बना सकते हैं अमूमन?
मतलब
मतलब लड़के एवरेजली कितना बना सकते हैं, कितने क्वेश्चन बना सकते हैं?
लगभग लड़के यही
सौ प्लस।
हाँ सौ प्लस ही रहेगा।
अच्छा, चलिए ऑल the best, आपका रिजल्ट हो।
काफ़ी बढ़िया।
बढ़िया था, मतलब इजी था कि हार्ड था?
हाँ।
नहीं, नॉर्मल था।
नॉर्मल वो तो मतलब एवरेज बोल सकते हैं, ना ज़्यादा इजी भी था ना ज़्यादा हार्ड भी।
अच्छा, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं आप लोग?
हम लोगों ने सर I think मैंने वन थर्टी राइट करीब।
अच्छा, आपने आपने भैया
One twenty five. अब मैंने एक सौ तीस।
एक सौ तीस, मतलब लगभग एक सौ बीस प्लस ही सभी लोग।
जी।
हाँ बिल्कुल।
अगर बात करें कि कट ऑफ कितना जाएगा तो कुछ अनुमान आप लोग
नहीं,
कट ऑफ अभी तो हम नहीं बता
लगा सकते हैं?
कट ऑफ अभी बता।
सकते, वो तो बाद में पता चलेगा।
हाँ बिल्कुल।
जैसे वन ट्वेंटी तो मान सकते हैं, वन ट्वेंटी
जैसे एवरेजली सारे ल... हाँ, सारे लड़के एक सौ बीस के आसपास ही बता रहे हैं, तो
हाँ
हाँ उतना ही मान सकते हैं।
इसी के हिसाब इसी इसी के हिसाब से कट ऑफ जाना चाहिए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, कौन सा पोर्शन हार्ड था?
पोर्शन तो मैथ्स वगैरह
मैथ्स कैलकुलेटिव था आपके हिसाब से?
कैलकुलेटिव था।
हाँ मैथ।
मैथ्स आपके हिसाब से?
नहीं, मैथ्स सही था, सही ठीक ठाक।
आपके हिसाब से सही था। जी एस
जी एस भी बढ़िया था, बढ़िया था।
जी एस वगैरह सब सही।
अगर अगर एवरेज लड़का है तो कितना क्वेश्चन बना सकता है आपके हिसाब से?
हाँ हाँ,
एवरेज आएगा तो
एक सौ एक सौ पंद्रह तो मार ही देगा।
एक सौ पंद्रह मार देगा, सही सही,
हाँ एक एकदम।
जी
मतलब पेपर ठीक ठाक ही।
हाँ, पेपर इसको बढ़िया था।
अगर आगामी समय में जिन बच्चों का एग्जाम है, अगर कुछ कहना चाहें आप लोग, किस सब्जेक्ट पे किस पॉइंट पे तैयारी करें, तो आप लोग कुछ सजेस्ट करते हैं, कर सकते हैं आप?
हाँ, मैथ्स रीजनिंग, रीजनिंग पे ज़्यादा बिल्कुल
मैथ रीजनिंग जो जो कि मस्ट इम्पॉर्टेंट है, चैप्टर बाय चैप्टर उसको रिवाइज भी करते रहें और फिर उसको आने वाले जो अपकमिंग एग्जाम है उसके लिए थोड़ा उन लोग के लिए ईजी पड़ सकता है
रिवाइज करते रहे।
अच्छा, मैथ्स रीजनिंग,
मैथ रीजनिंग।
हाँ रीजनिंग।
मतलब वहाँ से नंबर उठ
हाँ
वैसे इम्पोर्टेंट तो सब है,
सकते हैं।
वहाँ से नंबर।
बट मैथ और रीजनिंग में थोड़ा ना उसमें कंटिन्यू पढ़ना रहता है।
हाँ रीजनिंग सब इसको ज़्यादा है। बिल्कुल
अच्छा, तो ये आप लोग मैथ रीजनिंग पे विशेष करके ध्यान।
बिल्कुल।
चलिए सभी को ऑल the best. बताइए आप कितना सही किया?
सही सौ में से नाइन्टी फाइव तो क्लियर है और उसके बाद जो है प्रभु ज्ञान है।
हाँ, अच्छा, मतलब सौ के आसपास क्वेश्चन आपने बनाया है।
जी जी जी।
टोटल अटेम्प्ट कितना किया है?
One twenty.
One twenty, सौ सही होंगे।
जी।
अच्छा, किस कैटेगरी से हैं?
ब्राह्मण।
अच्छा, मतलब जनरल।
जी।
जनरल तो जनरल सौ तो ठीक ठाक ही है, सब लड़के सौ के आसपास ही बता रहे हैं। आपके हिसाब से पेपर का लेवल क्या था?
ले पेपर का लेवल ठीक था, बस थोड़ा ध्यान और देना पड़ेगा।
अच्छा, किस सब्जेक्ट पे? थोड़ा सा इधर आ जाइए।
मैथ में प्रॉब्लम अधिक
अच्छा, मैथ में, मैथ ज़्यादा कैलकुलेटिव था, बाकी जी एस वगैरह?
थी। जी। ठीक था, कोई समस्या नहीं थी।
जी एस ठीक था। चलिए चलिए, आपको ऑल the best. और तो कितना आपने सही किया आज?
वही लगभग लगभग संतानवे अंठानवे।
संतानवे अंठानवे।
हाँ।
मानसिक अभिरुचि से क्वेश्चन आए थे?
मानसिक रूप से
हाँ, रीजनिंग में जो क्वेश्चन पिछली बार आए थे वैसा क्वेश्चन आया था?
नहीं, उसका कोई क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आता।
अच्छा, उस तरह क्वेश्चन नहीं आया था। कौन सा पोर्शन भारी था, किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन ज़्यादा भारी थे?
और ज़्यादा से ज़्यादा था जो ट्रायंगल वाला, जो ग्राफिक वाला होता है वही वाला।
अच्छा, मतलब रीजनिंग से क्वेश्चन टफ थे।
हाँ, टफ से।
कितना बनाया आपने?
कम से कम बनाए हमने लगभग लगभग बीस बना दिए।
अच्छा, बीस टोटल क्वेश्चन कितने बनाए?
टोटल क्वेश्चन वही एक सौ पंद्रह लगभग।
अच्छा ठीक, thank you, all the best. कितने क्वेश्चन बनाए आपने? हाँ?
ये तो बहुत है,
ये तो बहुत है, मतलब कितना? साइड आ जाइए, साइड साइड।
काउंटिंग तो नहीं की है, पर अच्छा था, किए हैं।
अच्छा, आ जाओ आ जाओ भैया, आ जाओ। अरे आ जाओ यार। कितना क्वेश्चन बनाया आपने? शर्माते क्यों हो आप लोग?
किए हैं एक सौ बीस क्वेश्चन किए हैं।
एक सौ बीस क्वेश्चन।
हाँ, पेपर अच्छा था।
पेपर कैसा था? साइड आ जाइए। क्वेश्चन किस तरह के पूछे जा रहे हैं, मतलब अगर आप इजी मॉडरेट हार्ड में अगर एक्सप्लेन करना चाहें?
नहीं, नॉर्मल थे, नॉर्मल थे, मतलब पहले से तो मतलब थोड़ा सा हार्ड था, इस बार हार्ड था।
नॉर्मल क्वेश्चन। अच्छा, थोड़ा सा हार्ड। अगर हम बात करें कि एवरेजली कितने लड़के बनाए हैं, तो कितने क्वेश्चन मोस्टली लड़के बना पाएंगे अगर?
टाइम के सब टाइम के हिसाब से देखा जाए तो वन ट्वेंटी फाइव तक बना पाएंगे।
अच्छा, एक सौ पच्चीस क्वेश्चन, एक सौ बीस पच्चीस तक।
हाँ, एक सौ पच्चीस या एक सौ तीस इतने तक बन पाएगा अगर टाइम के हिसाब से देखा जाए तो, मैनेज किया गया टाइम।
अच्छा अच्छा, कितना सही होगा आपका?
अब तो ये पेपर बताएगा, ठीक है।
ठीक ठीक, ऑल the best.
हाँ जी, नब्बे।
कितना क्वेश्चन बनाया आपने? नब्बे क्वेश्चन।
हाँ,
कैसा पेपर कैसा था?
पेपर टफ था।
टफ था।
हाँ, स्टैटिक जो था, जीएस जीएस जो था, जीएस पोर्शन,
इधर आ जाइए, इधर आइए भैया, आइए। आपका भी एग्जाम था तो आप क्यों दूर जा रहे हैं?
उसमें जो जीएस था, जीएस में स्टैटिक बहुत ज़्यादा आया था। हाँ, स्टैटिक और जी बहुत भारी था जीएस का पोर्शन।
अच्छा, मतलब जीएस का पोर्शन भारी था। अच्छा,
और जो जो मतलब रीजनिंग था वो उसमें आधा तो रीजनिंग एक साइड दिया था, आधा फिर हिंदी के बाद मैथ के बाद दिया था।
मतलब मिक्स कर दिया था। तो रीजनिंग आपके हिसाब से भारी था कि जीएस?
नहीं, जीएस भारी था, रीजनिंग नहीं भारी था।
जीएस जीएस भारी था।
हाँ, रीजनिंग इस हिसाब से नहीं ठीक था क्योंकि वो दो भाग में अलग अलग होकर क्या था, एक तो मैथ के इस साइड था, एक मैथ के उस साइड था, और हाँ, और बीच में मैथ था।
अच्छा, मतलब क्वेश्चन इधर उधर हो गया था। चलिए, वो कोई मैटर नहीं करता, मतलब जीएस का पोर्शन भारी था।
जीएस का पोर्शन बहुत भारी था, हिस्ट्री से केवल तीन क्वेश्चन आए थे।
अच्छा, ठीक ठीक। और आप आप कितने बनाए?
गए हुए हैं तो किए हैं अटेम्प्ट तो किए नहीं, वैसे लगभग एक सौ तीस किए होंगे।
एक सौ तीस। कितना सही हो जाएगा?
मैक्सिमम सही हो जाएगा, वैसे कैसे बता सकते हैं। जैसे
अच्छा, मैक्सिमम सही हो जाएगा। अगर लेवल की बात करें तो पेपर का लेवल कैसे?
पेपर इजी लेवल है एकदम,
इजी लेवल। पिछला जो फरवरी में आप एग्जाम दिए थे उसके हिसाब से?
उसके हिसाब से बहुत अच्छा है, बट कैलकुलेटिव है मैथ में, बहुत ज़्यादा लेंदी है।
अच्छा, मैथ में कैलकुलेट। चलिए ठीक है, ऑल the best. आप तो एक आर्मी मैन लग रहे हैं।
मैं एक्स आर्मी मैन हूँ।
अच्छा, कितने क्वेश्चन आपने बनाया?
मैंने एक सौ बीस क्वेश्चन किया है।
अच्छा सर, तो एक सौ बीस तो काफ़ी बढ़िया हुआ।
हाँ, पेपर अच्छा हुआ, लेपर लो, पेपर का लो लेवल लो है, लेकिन टाइम हम लोग मैनेज नहीं कर पाते हैं ना, थोड़ा सा स्पीड नहीं रहती है।
अच्छा, लेवल लो है पिछले बार के।
बाकी पेपर बहुत अच्छा है, इसमें एक सौ चालीस भी कर सकता है अटेम्प्ट आदमी।
अब आप एक्स आर्मी मैन हो के एक सौ बीस बना पाएंगे, आपका तो ऐसे भी कट ऑफ कम जाता है, सौ के नीचे ही रहता है।
कटअप कम जाए, मतलब जितना हमको आया उतना तो हमने कवर किया, लेकिन हम कर सकते थे और मतलब जो स्पीड हो बच्चे का और चालीस तक जा सकता है, एक सौ चालीस तक।
अच्छा, एक सौ, अच्छा, टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाया।
टाइम मतलब हम लोग के लिए दुर्लभ है, हम लोग छियानवे के हाई स्कूल है।
<laughs> चलिए ऑल the best, और अच्छा लगा आपसे बात करके।
बाकी तो ठीक है, बाकी नए लड़के तो कर ले जाएंगे बढ़िया।
ठीक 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 ठीक। क्वेश्चन आपने किया एक सौ छब्बीस और इसके बाद छोड़ दिया कि आप बना ही नहीं।
एक सौ छब्बीस। आया है ना, मतलब टाइम टेकिंग था थोड़ा सा, मैथ लेवल इजी था।
अच्छा, लेवल कैसा था पेपर का? इजी था लेवल। कितने नंबर तक आपका ये कट ऑफ जा सकता है, कुछ बताइएगा अनुमान तो।
अब तो कंपटीशन है, हम तो ऐसे एग्री नहीं कर सकते हैं बच्चे कैसे हैं।
ऐसे एक सौ छब्बीस आप बनाए हैं तो काफ़ी अच्छा है आपका।
हम्म।
और पेपर अगर बात करें तो किस पार्ट का पेपर हार्ड था, मतलब हिंदी था, रीजनिंग था?
देखो, हार्ड कोई नहीं था, थोड़ा से सब में टाइम टेकिंग था, टाइम लग रहा था सॉल्व करने में।
अच्छा, टाइम लग रहा है।
मैथ में तो समय लग रहा था।
अच्छा, मैथ में समय लगा, कैलकुलेटिव था।
अगर अगर कुछ समय मिल जाता तो डेढ़ सौ भी सही हो जाता।
अच्छा, डेढ़ सौ भी सही हो गया था, मतलब टाइम मैनेजमेंट आपका थोड़ा सा गड़बड़ हो गया।
हाँ।
चलिए ऑल the best. तो सेकेंड शिफ्ट का भी पेपर समाप्त हो चुका है। अगर लेवल की है एग्जाम का इजी ही बताया जा रहा, जी एस इसमें भी पोर्शन जो है हार्ड बताया जा रहा है। ऐसे पेपर आपके पास पहुँच पहुँच ही जाएगा, आपको पता चल जाएगा। और इसमें भी जो क्वेश्चन जो है आसान ही रहा है। तो जिनका भी आगामी समय में एग्जाम है, बिल्कुल वे लोग उसी तरह से तैयारी में लगे रहें, उनका भी रिजल्ट डेफिनेटली होगा। सभी को ऑल the best.